आम आदमी पार्टी ने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर अपनी रणनीति को बताने के लिए प्रेस क्लब में एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया, जिसमें उनके प्रदेश अध्यक्ष आलोक अग्रवाल ने मीडिया से मुखातिब होते हुए दोनों ही पार्टी, भाजपा और कांग्रेस पर दोनों पर जमकर निशाना साधा और साथ ही इसके साथ ऐलान किया कि वे इस बार मध्य प्रदेश से कोई भी चुनाव नहीं लड़ेंगे। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
इस दौरान आम आदमी पार्टी के आलोक अग्रवाल ने कहा कि इस बार का चुनाव बड़ा महत्वपूर्ण है। यदि अगली बार पीएम मोदी की सरकार आती है तो देश का लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, लिहाजा वो कांग्रेस के साथ गठबंधन करने को तैयार हैं। तो वहीं इस दौरान स्मृति ईरानी की क्वालिफिकेशन को लेकर भी निशाना साधते हुए नजर आए।
20 अप्रैल से हम लोग इस पूरे अभियान की शुरुआत कर रहे हैं। 20 अप्रैल से जहां एक तरफ कार्यकर्ता दिल्ली की रवाना होंगे, दूसरी तरफ पूरे मध्य प्रदेश में पोल खोल अभियान चलाया जाएगा। और हमारा आम जनता से आग्रह होगा कि पिछले पाँच साल में जिस तरह से इस देश की जनता को लूटा गया है, जिस देश से लोकतंत्र के हर खंबे पर, चाहे वो आ, मीडिया हो, चाहे वो जुडिशरी हो, सब पे प्रहार किया गया है। ज़रूरी है कि लोकतंत्र को बचाने के लिए मोदी शाह को हटाए, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो सबसे सशक्त उम्मीदवार होगा उसको समर्थन किया जाए। भाई बहत्तर साल के इतिहास में तो पहली बार निकला है ऐसा। देखिए, इस बहत्तर साल में मोदी जैसा अनपढ़, मोदी जैसा देश के आम जनता के खिलाफ काम करने वाला प्रधानमंत्री कोई नहीं हुआ। आप उनके मंत्रिमंडल में स्मृति ईरानी पिछले चुनाव में कहती हैं वो ग्रेजुएट है, इस चुनाव में कहती हैं बारहवीं। ये पहली बार हुआ है कि किसी व्यक्ति की संपत्ति तीस गुना बढ़ गई और उसकी जो क्वालिफिकेशन है वो घट गई। सर क्या देश है? आज हमें पता ही नहीं हमारे प्रधानमंत्री की स्थिति क्या। अब ये तो येल यूनिवर्सिटी से पढ़ी हुई थी, अब बारहवीं पे आ गई। प्रधानमंत्री ने भी पता नहीं कौन कौन सा डिग्री ली है उन्होंने, ऑल क्या है? नहीं नहीं कुछ है, कुछ उनकी विशेष डिग्री है जो कहीं होती नहीं है। हाँ, संपूर्ण राजनीति शास्त्र में। हाँ, अब वो भी बारहवीं निकलेंगे कि पांचवी निकलेंगे कि दू, दूसरी पास निकलेंगे, क्या पता, कुछ दिखाए तो। और भाई अरविंद केजरीवाल आईआईटी पास है, वो दिखा देता है आईआईटी का। मैं आईआईटी पास हूँ, मैं दिखा दूँ आपको आईआईटी का, वो भी तो कुछ दिखा तो दे।
तो वहीं आयकर छापे पर कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि दोनों ही सरकारों में भ्रष्टाचार चरम पर है। उन्होंने इसमें आगे ये भी कहा कि देश के लोकतंत्र में पहली बार चार जज को मीडिया के सामने आना पड़ा। भाजपा द्वारा संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग किया जा रहा है। वहीं ऐलान किया है कि इस बार आम आदमी पार्टी लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेगी, लेकिन भाजपा को हराने के लिए पोल खोल अभियान चलाएगी।
आज indore में indore संभाग के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों की समीक्षा बैठक हुई और आम आदमी पार्टी ने ये निर्णय लिया है कि मध्य प्रदेश में आम आदमी पार्टी चुनाव नहीं लड़ेगी, क्योंकि हमारा मानना है कि इस समय इस देश के लोकतंत्र को मोदी और शाह से सबसे बड़ा खतरा है, उस जोड़ी को हटाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मध्य प्रदेश में हम लोग पोल खोल अभियान चलाएंगे और भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को हराने के लिए प्रयास किया जाएगा। साथ ही दिल्ली में जो हमारे प्रत्याशी खड़े हुए हैं उनको समर्थन देने के लिए, उनको ताकत देने के लिए करीब तीन हज़ार कार्यकर्ता पूरे मध्य प्रदेश से जाएंगे। इसके लिए आ, हमने हर ज़िले पर लोकसभा अभियान समितियों का गठन किया है और आने वाले समय में हमारा मानना है इस देश के लोकतंत्र को बचाना है तो मोदी शाह की जोड़ी को हटाना ही होगा।
कुल मिलाकर आम आदमी पार्टी ने ऐलान किया है कि वो मध्य प्रदेश में चुनाव नहीं लड़ेगी, लेकिन भाजपा के खिलाफ चुनाव प्रचार करेगी, यानी पोल खोल अभियान चलाएगी। बहरहाल दबी जुबान ही सही, लेकिन भाजपा का नुकसान कर अप्रत्यक्ष रूप से कांग्रेस को फायदा पहुंचाया जाएगा। Bureau report, MP news, Indore.